मैं रामकिशन इन्दौर इंडिया से बोल रहा हूँ। ये मेरी वीडियो रिलीज़ 2H है जिसमें आपका स्वागत है। इसके पहले रिलीजेस थी 1H and 1E। E N H English और Hindi के लिए हैं। यूट्यूब में जाकर आप मुझे इस्लाम रामकिशन से सर्च कर सकते हैं। इस रिलीज़ में हम बातचीत कर रहे हैं इस्लामिक आतंकवाद, इसके खिलाफ कोई भी मुस्लिम क्यों नहीं बोलता। इसके पीछे कारण है कुरान की आयत सूरा उनचास आयत दस, जो ये कहती है मोमिन अर्थात मुस्लिम आपस में भाई भाई हैं। इस तरह से आतंकवादी और अन्य मुसलमान आपस में भाई भाई होने के नाते आ, मुसलमान आतंकवाद के खिलाफ कुछ भी नहीं बोलते। आज दुनिया में मुसलमानों की पॉपुलेशन 1.9 बिलियन अर्थात 190 करोड़ है। इस आतंकवाद से पूरी दुनिया त्रस्त है। अभी अंगोला अफ्रीका में इस्लाम को पूरी तरह से बैन कर दिया है। इसके पहले स्लोवाकिया ने इस्लाम को बैन कर दिया है। अभी हाल ही में फ्रांस में बहुत बड़ी पब्लिक की एक रैली में इस्लाम के खिलाफ प्रदर्शन हुए। इसके पूर्व नॉर्वे और स्वीडन में भी दंगे ही हुए, जिसके के पीछे इस्लामिक आतंकवादी थे। आपको ज्ञात है कि चाइना ने इस्लाम के ऊपर बहुत से रिस्ट्रिक्शन लगाए हैं। सोलह सोलह हज़ार मस्जिदें ढा दी गई हैं, उनकी जगह बाथरूम, टॉयलेट बना दिए हैं। लाखों मुसलमानों को कंसंट्रेशन कैंप में रखा गया है। चाइना इस तरह से पूरी तरह से इस्लाम के खिलाफ कड़ी कार्रवाई कर रहा है। इसके पूर्व सीलोन में बहुत सारे बंधन मुसलमानों पे लगाए हैं। आपको ज्ञात है 2001 9/11 जब वर्ल्ड ट्रेड सेंटर में इस्लामिक आतंकवादियों ने 6000 निर्दोष व्यक्तियों को मारकर हत्या कर दी थी। सन नब्बे में जम्मू कश्मीर के पाँच लाख कश्मीरी पंडितों को उनके घर से बाहर किया गया इन्हीं इस्लामिक आतंकवादियों ने। जब इंडिया में संविधान है, भारत सरकार, राज्य सरकार, सेना, पुलिस और सुप्रीम कोर्ट, इतनी सब व्यवस्था के बावजूद जबकि एक व्यक्ति को आप उसके घर से नहीं निकाल सकते, इन इस्लामिक आतंकवादियों ने पाँच लाख कश्मीर पंडितों को निकाल बाहर किया। अभी हाल में डोनाल्ड ट्रंप के यात्रा के समय दिल्ली में दंगे के पीछे यही इस्लामिक आतंकवादी थे। तो इस तरह से आज जो पूरी दुनिया में आतंकवाद का खौफ है, इसके पीछे है ये मुसलमान और आतंकवादी आपस में भाई भाई मानते हैं, इसलिए वो इसके खिलाफ भी नहीं बोलते। आपने वीडियो देखा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। कृपया आपस में चर्चा करें, शेयर करें और अधिक से अधिक फैलाएं। पुनः पुनः धन्यवाद।